हेलो एवरीवन विल्कम बैक टू दी चैनल गाइस अच्छके से वीडियो में हम बात करेंगे कि मस्क्यूलर इंडियोरन्स क्या है और इसे कैसे इंप्रूव कर सकते हैं और इसे क्या इंपॉर्टर्स है तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किया है तो इस वीडियो को सुरू करत है और चैनल गोज़रूद सब्सक्याइब कर ले और बेल इकन को ज़रूर दबा दे मस्क्यूलर इंडियोरस हमारी यसे हम बीना थके बीना रुखे जादा देर तक एक्सरसाइज प्रॉब कर सकते है एकसरसाइज जयादा देर तक मतलब कि आप जयादा नंवर आफ रेपि जादे number of repetitions तो यह आपके muscular endurance को बताता है तो घाइस अपका muscular endurance इतना जाधा strong होगा आप उतना number of repetitions लगा पाएंगे और बॉडी को hold करता है, यह hold करने का मतलब जिसे आप plank करते हैं तो आप 30 seconds plank करते हैं गर आपका muscular endurance जादा strong होगा तो आप एक मिनट, एक मिनट के बाद देर मिनट जैसे आपका muscular endurance इंप्रूव होता जागा वसे वसे आप body को जादर time तक hold करता हैं तो guys अब हम बात करते हैं कि आप अपने muscular endurance को कैसे improve कर सकते हैं muscular endurance को improve करने के लिए आपको number of repetition बढ़ाने होगा जैसे अगर आप एक सेट में भी 6 repetition करते हैं तो उसे बढ़ाके आपको 10-12 बढ़ाना होगा कब जाके आपका muscular endurance इंप्रूव होगा day by day एक दिन में इंप्रूव नहीं होगा exercises sit ups planks यह सारी exercises आप करेंगे तो आपका day by day muscular endurance इंप्रूव होगा वैसे तो बहुत सारे exercise है बैट मैं आपको कुछ exercises के नाम बता है यहां पर तो गाइस अगर आप muscular आप्स के लिए set लगा फिर आपने चेस्ट के लिए लगा फिर आपने ठैसिप्स के लिए फिर biceps के लिए फिर soldier के लिए continue लगा बिना rest के लिए हुए एक circuit में complete गया तो बिनाव रूकिये वहिनरे रेस्ट के लिए हुए इसको continue to be next करना इसी को circuit training करते हैं तो गाइस अब हम बात करते हैं muscular endurance strong होने के क्या फायदे है अगर आपका muscular endurance strong होगा तो आप number of repetition ज्यादे लगाएंगे जिसके वज़े से आपका muscle fiber break होगा अगर आपका muscle fiber break होगा तो आपके body exercise कर पाएंगे और जब आप ज्यादा देर एक्सराइज कर पाएंगे तो आपके body में endorphins ज्यादा release होगी endorphins मतलब एक happy hormone है वो ज्यादा release होगी जिसके वज़े से आप relax feel करेंगे और आप happy feel करेंगे work out करने के बाद तो जैसे कि आप कभी जिम में वह बहुत ज्यादा work out कर लेते हैं उसके बाद आपको बहुत अच्छा feel होता आप जब exercise के बाद cool down होते तो आपको बहुत अच्छा relax feel होता तो गाईज अगर आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में लाइकन भी दवा दें और वीडियो को शेयर करना नहीं भूले ताकि यह इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंच सके